आओ सुनाएं तुने एक कहानी, बच्चों की जुपानी, इसमें ना कोई राजा रादी, बस आज की वखेदर हमें है बतानी आए देखने हैं भारत के संस्कार, जो विश्मे संसे उचे बाने जाते थे, अज किस तरह करियों में अपना अस्ती द्वेक होते जा रहे हैं आए अब पहले देखने हैं कि लोग किसी वख कहां तक पॉस्ती जा रही है ही भगवाण, आपनी इनको उससे क्यों शीद लिया, और मेरा क्या होगा, कौन बनेगा मेरा सहारा, ही भगवाण बड़े भाई, पिटाजी नहस्ती क्या लिखा है अरे लिखना क्या है, सारी प्रापरटी मेरी है हम तीन अफ प्रापरटी के हमता है पर तुम दोलों से बड़ा हूँ मैं, मुझे मिलेगी सारी प्रापरटी भाई मोड़ा सान दिमांग से सोच लिए, आज के दिन में सफाते नहीं करना चाहता अरे पता है प्रापरटी के बड़ा था? क्या बोल रहा था वो? वो कह रहा था कि सारी प्रापरटी उसकी है या ऐसा बोला उसने? वहा, वो कह रहा था कि पिता जी ने सारी वसियफ उसके नाम करी है पर पिता जी ने सारी प्रॉपर्टी हम तीनों के नाम कर रखी है हाँ, पिता जी ने सारी प्रॉपर्टी हम तीनों के नाम करी है हम तीनों इस प्रॉपर्टी के परावर के हट्दार है तो अब क्या से ने देखिया? एक काम करते हैं, खास रागिया उसका काम कमाम कर देते हैं नहीं भीया हम ऐसा नहीं जड़ सकते परे बेहन, तू बच मुस्पे विश्वास रख, बाकी समने सम्हान दूँगा चीट है भीया खास तो पूद उसे जिनना रिश्वास मुँगा, जान जिनना कुँगा मतेर को चलो, उमर गया प्रापटी तो बढ़ गई, क्यों न इसे, आरकड़ा है जाए कल सुबह नाश्टे के जमें, मैं अपनी बेहन का भी बैंट में जाड़ा आता हूँ अगला दिन भाया चाय, मैं नाश्टा लाते हूँ इसके चाय में जाय मिला देता हूँ भाया नाश्टा हाँ बहन, तुम भी चाय पियो, ये लो, तुम ये वाड़ी चाय पियो आँ भाया, इस चाय में क्या था? भाई भी मल गया, बेहन भी मल गयी सारी प्रॉपटे मेरी है इस सारी प्रोपटि का गेला मैं वारिस हूँ मज़ा आ गया आप से देखा लोग जो आजकी संस्कीति में कहां तक पौken चुका है कहां गए हों संस्कार कि भाई भाई से प्यार किया करता था लेकिन आज फुन का प्यासा हो गया है, आज लोग के भवर में फसकर हम अपने भ्यक्टिन के पतत्त कारश दे जाना है क्या यही हमारी संस्कार है, सबी हिष्टे नाते उसके लिए शुर्टने हो गये हैं, सब संस्कार कोई खो गये है ऐसे में बैकिसी अपने का फूर पहाने में भी दीचे नहीं आता है इसको रोकने के लिए आवश्यक है कि बच्चों को बच्पन से संस्कार दिल जाए प्यार, अपना पंसादगी, और नीच अपने मिसके लिए अथी आवश्यक है हमें इसे बदलना होगा हमें बजलना होगा आएजिए देखे आज किस समय में बच्चे और मा की रिष्टे किस तरह बजलने जा रहे हैं मा एक से कंटर जो मेरा पून आ रहा है हलो हाँ हाँ मा पार्टी में दो हाँ जाओंगा परे वो मा है न ऐसे भेवा करते हैं जब से मा रुप जा मेरे एक पार करता हूं मा तुझे दिखाए नहीं गयता मैं पून में बात करा हूं जब देखो कुछणा को छोधा रहता अरे इतनी सारी दवाईया के पढ़िया गड़ में खालो ठीक हो जाओगी हर चोटी चोटी चीज़ में हॉस्पिटल जाने के चर्व इतनी होती है चाहिए मेरा बड़ी बेटा है इसके नहीं मैं सारी सारी राच जागा करती दी चलो आपको इस दवाईग खालेते होगे आँ मेरे तुम्हें इसना और भी जादा दर्फोने लग गया आँ मरबार चाहूंगे आँ आपने देखा आज के युप में बेटा मासे किस तरह बात करता है क्या यही है हमारे संस्कार जिन माता पिता ने अपने जिद्गी का एक है उस्सा अपने बच्चों की सवर्णतों को फूरा करने में लगा देते हैं वही बच्चे आज अपने कामी इतने व्यास्त हो गए कि अपने पूरे माता पिता की तवाई लाना में भूल जाते हैं ना जाने कहां गए वैसन्सकार, जहां बच्चे अपने अंदे माता पितागों कंदे मर भिठागर, फीर्थ याता पढ़ ले जाया करने थे, हमें इसे पदलना होगा, हमें पदलना होगा, हमें पदलना होगा, हमें पदलना होगा जिल गरें चल लाई को अकाट करने ना कुल आ करें चल लाएँ, जो बातर की दिदी दा रहे हो? दा अ के आ खिनक लीथ, को करें को लिए मारी हम इसां कतल ने ने और आ यह परने किसे चखर मिलें, ते रहे हो एंड करने हैं तो नड़के फिसे आ रहे हैं तो नड़के फिसे आ रहे हैं पुलिस का है हमारा कोई दायत नहीं है कहां क्या यह वही देश है जा पर नारे को लक्षमी के रूप में पूचा जाता था उसे शक्ति का सब्रूप माना जाता था क्या हमें इस कि वहने रूप में बदलना नहीं होगा आईए देखके आज के लिख में बच्चे अपना चन्म दिख किस तरह मनाते हैं अरे के कहां से मनगाया था वरा टीज्टी हाँ मेरी मपी ने फाइ स्टार से मंगाया था बढ़ा पहंगा हो न? यह बता तुमने ड्रिंग्स का इंजाम कर रहा है या नई? हाँ हाँ सबका अंजिताम कर रखा है चलो द्रिंग्स करते हैं डांस भी करते हैं च्टरस बड़ा हो या चुटा अब ये चत्न दिन पर होने वाली खुशी कुछ खास ही होती है ये अदिन हंने दिनों से कुछ अलग होता है लेकिन इसे मनाने का तरीका अब भार्टे नहीं रह गया केक काटना दोस्तों को बुलाना शोर बूल करना अधिक से खर्चा करना समय वतन दोनों की ही बर्वादी है लेकिन आज और सिर्फ पैसों की चमक भी खाना ही जन दिन का महतु रह गया है जबकि हम भार्तियों में तो जन दिन के दिन दिये जलाया जाते हैं ना कि खेक पर लगी मुझाया जाते हैं पुराने समय में जन दिन के दिन वड़ों का आशिपात किया जाता, दाद्धर्म किया जाता, करीबों को खाना किलाया जाता और जो वो दिन से दुआ थे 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 वे सिंदिगी का सच्छे आनोफा लभा माना जाता लेकिन अब हम अपनी मारते संस्कीती वा संसकार को छोड़कर पश्ची में देशों की संस्कीती वा संसकार को अपनाने जा रहे हैं हमें अपनी संस्कीती वा संसकार की तरफ लोटना होगा हमें लोटना होगा